हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नए वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कैसे आप Amazon web services पे WordPress को इंस्टॉल कर सकते हो, भी काफ़ी इजी सी स्टेप में। तो अगर आप भी जानना चाहते हो तो कैसे WordPress को इंस्टॉल करते हैं amazon के वेब सर्विसेज के ऊपर, वो भी फ्री में 12 मंथ्स के लिए, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अमेजिंग वीडियो। तो यहाँ पे WordPress को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपके पास यहाँ पे AWS का अकाउंट होना ज़रूरी है। तो आप अकाउंट पहले क्रिएट कर लीजिएगा, फिर उसके आगे इस वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ई टू सर्विसेज में जाना है और यहाँ पे लॉन्च इंस्टेंस पे क्लिक करना है। फिर आपके इंस्टेंस का नाम यहाँ पे डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन मिलता है एप्लीकेशन एंड OS images का। तो आप simply browse more A M Is पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आपको जाना है Amazon market place A M Is में। फिर आपको यहाँ पे सर्च करना है WordPress. सबसे बेस्ट यहाँ पे WordPress है, WordPress certified by Bitnami and automatic. अब इस पर सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आप सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आप इसके डिटेल्स को अगर चेंज करना चाहो, सेटिंग्स को चेंज करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पे कंफर्म पे आप क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे नीचे आ जाएंगे तो आपको जैसा मैंने बताया फ्री टीयर के लिए यहाँ पे आपको thirty G B storage free मिलता है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो आप यहाँ पे थर्टी या ट्वेंटी जो भी करना चाहें कर दीजिएगा। फिर यहाँ पे आप इंस्टेंस टाइप यहाँ पे चेंज करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए ये जो इंस्टेंस टाइप ऑटोमेटिक जो इसने लिया है वो पेड इंस्टेंस टाइप है, तो हम लोग यहाँ फ्री वाला करने वाले हैं। तो आप यहाँ पे फ्री वाला सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको यहाँ पे की पेयर क्रिएट करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक की पेयर क्रिएट करता हूँ WordPress के नाम से। फिर आप यहाँ पे सारी सेटिंग्स को वैसे ही रहने दीजिए। फिर आप सिंपली लॉन्च इंस्टेंस पे क्लिक करेंगे तो आपका जो अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा और आपका जो इंस्टेंस है वो भी लॉन्च हो जाएगा। तो आप यहाँ पे इंस्टेंसेस में जाके देख सकते हो कि आपका इंस्टेंस जो है यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। तो आप इस पर क्लिक करके सिंपली यहाँ पे आईपी एड्रेस को ओपन करोगे तो आपका यहाँ पे WordPress शो होने लगेगा। और अपने WordPress यानी कि होस्टिंग को अपने डोमेन से कनेक्ट करना है तो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं cloud flare का। मेरा ऑलरेडी अकाउंट है तो मैं cloud flare में लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद सिंपली यहाँ पे आप डोमेन देख लीजिए, हमारा ये डोमेन है। तो हमारा जो डोमेन है answers dot Harsh dot com करके है। तो मैं अपने यहाँ पे जो हमारा WordPress वाली I P I P V four उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, जो कि हमने अभी क्रिएट किया। तो आप यहाँ पे दोबारा यहाँ पे लॉगिन लिख के दोबारा इंटर करोगे तो आपका लॉगिन पेज खुल जाएगा। अब आपको कैसे इसका यूज़र नेम और पासवर्ड पता करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सिंपली आप इंस्टेंस पे क्लिक करो, फिर एक्शन पे क्लिक करेंगे, फिर मॉनिटर एंड ट्रबल सूट पे क्लिक करेंगे, फिर गेट सिस्टम लॉग पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा आपके WordPress का यूज़र नेम और पासवर्ड। आप यहाँ पे पासवर्ड डाल के सिंपली लॉगिन कर सकते हो। तो ये लीजिए हमारा जो WordPress है यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है और हमने यहाँ पे लॉगिन भी कर लिया। अब यहाँ पे कुछ जनरल सेटिंग आप करना चाहो तो कर सकते हो। तो अगर आपको यहाँ पे एस एस एल अप्लाई करना है, वैसे यहाँ पे cloud flare already S S L देता है आपको एस एस एल सर्टिफिकेट, तो आप सिंपली एस एस एल पे क्लिक करके यहाँ आप simply really simple S S L को एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पे जो आपका एस एस एल है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो देखा कितना सिंपल था AWS पे WordPress को इंस्टॉल करना। अब आप इस WordPress को 12 मंथ तक फ्री में यूज़ कर सकते हो बिना किसी पेमेंट के। अगर ज़्यादा ट्रैफिक आती है तो उस केस में AWS server handle नहीं कर पाएगा, क्योंकि आपको यहाँ पे वन सी पी यू कोर मिलता है और सिर्फ वन जी बी का यहाँ पे रैम देखने को मिलता है, तो ज़्यादा हैवी लोड यहाँ पे हैंडल नहीं कर पाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिए। खैर गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अमेजिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।